अपनी कुरूरता और बरबरता के लिए मसूर अलाउद्दिन खिलजी एक सिरे से सभी यूज जीतता जा रहा था। उसने रन धंबोर पर अपना वर्चस्व इस्तापित करने के बाद चित तोड़ के किले को अपना निशाना बनाया। हाला कि उसने यह किला भी अपने आधिन कर लिया लेकिन इसे जितने के लिए उसे बहुत यह करारी टकर का सामना करना पड़ा था। उसे महल में परविश करने में महिनों लग गए थे। तो आईए जानते हैं इतिहास के पन्नों को पलटते हुए चित तोड़ के युद की कहाने। बारत के उत्तर पश्चिम में स्थित मेवाड छेतर में गुहिला सामराज्य का राज हुआ करता था। जिसमें चित्तोड का किला भी सामिल था। सन 1299 में अलाउदिन खिलजी का जनरल उलूक खान गुजरात की तरफ बढ़ रहा था। इसी दोरान उसने रास्ते में पढ़ने वाले मेवाड छेतर पर भी हमला बोल दिया। 1301 में अलाउदिन ने रन्थंबोर जो की दिल्ली और चित्तोड के बीच में इस्ते थे। वहाँ खिलजी ने अपनी जीत दर्ज करते हुए रन्थंबोर को अपने आधिन कर लिया था। इसी वर्ष रत्न सिम्हा यानि रत्न सिंग ने चित्तोड की गद्धी पर चड़ाई करते वे इसे अपने अधिकार में ले लिया। मलिक मुहमत जाईशी की एतिहासिक कविता पद्मावत के अनुसार अलाउद्दीन ने चित्तोल पर हमला रानी पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए किया था। पदमावत राजा रतन सिम्हा यानि रतन सिंग की पत्नी थी पदमावत के अनुसार ही एक राघव नाम के वेक्ति ने अलाउद्दिन खिल जी को जाकर राणी पदमिनी की खुबसूरती का बखान किया जिसे सुनकर खिल जी ने चित्तोल गर पर चड़ाई करने का फैसलाग लिया 28 जनवरी 1303 को अलाउद्दिन ने अपनी बड़ी सी सेना के साथ चित्तोल गर की तरफ चड़ाई के मकसद से चलना सुरू कर दिया सेना के साथ किले के पास पहुचने के बाद उसने बेरेच और गंभीरी नदी के बीच अपना कैंप लगा लिया खिल जी की सेना ने रतन सिंग के किले को चारो ओर से घेल लिया अलाउद्दिन ने खुच चित्तोली पाहरी पर कैम्प लाकर जम गया उसने यह घेराव लगातार आट मैने तक किये रखा जिससे यह साबित होता है कि बचाव करने वाले यानि राजा रतन सिंग ने उसे करारी टकर दी थी खिलजी की नौबत ऐसी आ गई थी कि आमिर खुचरो भी खिलजी का साथ देने के लिए इस यूद में कूत पड़ा दोनों ने मिलकर दो बार सामने के द्वार से चड़ाई करने की नाक्यामियाब कोशिस की वह राजपूच राजा के सामने मूग की खा रहे थे पदमाबत के अनुसार राजा रदन सिंग की सेना दो मेहने की बारिज के मौसम के दोरान लगबक आधी पहाडी तक पहुचने में कामियाब हो गई थी लेकिन दुर्भागे बस वो उसके आगे नहीं बढ़ पाई इस दोरान अलाउद्दीन ने अपने सेनिकों को पहाडी और किले पर पत्तर फैकने का आधेश दिया साथ ही उसके हत्यार बंद सेनिकों को किले पर चारो और से हमला करने के आधेश दे दिया माना जाता है कि इस दोरान किले की रखवाली करने वाली सेना भूग, अकाल और महामारी से जूज रही थी किले में मौजूद सेना की हालत बहुत खराब हो चुकी थी 26 अगस 1303 को अलाउद्दीन किले में परवेस करने में सफल हो गया वहाँ अपनी फत्र हासिल करने के बाद उसने चितोर की जनता के नरसंगार का आदेश दे दिया आमिर खुसरो के अनुसार खिलजी के दिये हुए आदेश पर करीब 30,000 हिंदूओं को किसी सूखी घास की तरह काट डाला गया इस युद में राजा रतन सिंग के साथ क्या हुआ इस पर अभी भी मतबेद है इस विशे पर अलग-अलग मुसलिम लेकगों ने अलग-अलग बात कही है इसमें आमिर खुसरो, जियाउद्दीन बरानी और इसलामी लिखते हैं कि चित तोड के राजा ने अलाउद्दीन के सामने सरेंडर कर दिया और उन्हें खेलजी ने माफ भी कर दिया इसी प्रकार जेन कक्का सूरी ने लिखा कि अलाउद्दीन ने राजा की सारी संपत्ती ले ली और उसके बाद उसने राजा की हालत कुछ ऐसी कर दी थी कि वह एक राजे से दूसरे राजे तक मारा मारा फिरता रहे जबकि इसी विशे पर आधुने कितिहास कारों को मानना अलग है उनके मताबिक राजा रतन सिंग आकरी समय तक लड़ते हुए युद भूमी में ही सहीद होगा